दोस्तों, चेन्नई की शानदार जीत के बाद मुंबई को लगा बड़ा झटका, पॉइंट्स टेबल में हो गए बड़े बदलाव। अब दोस्तों मुंबई की टीम के आगे जाने के रास्ते हो चुके हैं बड़े मुश्किल। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि इस मैच के बाद पॉइंट्स टेबल में क्या बड़े बदलाव हो चुके हैं और दोस्तों अब कौन सी टीम के कितने परसेंट चांस बचे हैं कि अब वो टीम प्लेऑफ में पहुंचेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जहां दोस्तों पहले बात कर ले चेन्नई और मुंबई के मुकाबले की तो, तो दोस्तों इस मुकाबले में जहां चेन्नई की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 206 रनों का विशाल स्कोर खड़ा करा था, इसके जवाब में मुंबई की टीम एक सौ छियासी रन बना पाई थी 6 विकेट के नुकसान पर और इस मैच को चेन्नई ने 20 रनों से अपने नाम कर लिया था। जहां इस मैच में रोहित शर्मा ने शतकीय पारी खेली थी और वो not out भी रहे थे, लेकिन दोस्तों उनको किसी खिलाड़ी का साथ नहीं मिला और इस वजह से मुंबई की टीम ये मुकाबला हार गई। जहां इस मैच में धोनी के बल्ले से भी हमें एक के बाद एक तीन बड़े छक्के देखने को मिले थे और ये मुकाबला दोस्तों काफी रोमांचक था। लेकिन दोस्तों अब बात कर ले इस मैच के बाद अब पॉइंट्स टेबल में क्या बड़े बदलाव हो चुके हैं, कौन सी टीम को फायदा हुआ है तो कौन सी टीम को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जहां दोस्तों दसवें नंबर पर Rcb की टीम है। दोस्तों Rcb ने छह में से केवल एक मैच जीता है, उन्हें पांच मैचों में हार मिली है और उनकी नेट रन रेट भी माइनस वन पॉइंट एक सौ चौबीस माइनस में चल रही है और उनके केवल दो ही पॉइंट है और इस आईपीएल में सबसे कम पॉइंट Rcb के ही हैं और दोस्तों Rcb के आगे जाने के चांस केवल और केवल चालीस प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों नौवें नंबर पर दिल्ली की टीम है। दोस्तों दिल्ली ने छह में से दो मैच जीते हैं और चार मैचों में उन्हें हार मिली है और दोस्तों उनकी net run rate minus zero point नौ सौ पिचहत्तर माइनस में है और दोस्तों उनके चार पॉइंट है। जहां इसके आगे दिल्ली के जाने के प्लेऑफ में चांस पूरे के पूरे पचास प्रतिशत के दिख रहे हैं। तो दोस्तों आठवें नंबर पर मुंबई की टीम है, जहां चेन्नई से हार के बाद मुंबई की टीम सातवें नंबर से आठवें नंबर पर घिसक चुकी है और उन्होंने अभी आईपीएल में छह मैच भी खेल लिए हैं और छह में से केवल वो दो मैच जीती है और चार मैच हारी है, जहां उनकी net run rate minus zero point दो सौ चौंतीस माइनस में चल रही है और उनके केवल चार ही पॉइंट है और दोस्तों उनके भी प्लेऑफ में जाने के चांस अभी पचास प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों सातवें नंबर पर पंजाब किंग्स है। दोस्तों पंजाब की टीम इस आईपीएल में एकदम रोमांचक मुकाबले आखिरी मौके पर हार जा रही है। इस वजह से दोस्तों वो इस आईपीएल में बेहतर प्रदर्शन करने के बावजूद काफी करीबी मुकाबले हार रही है। जहां दोस्तों और पंजाब ने इस आईपीएल में अब तक छह मुकाबले खेल लिए हैं और छह में से वो दो मैच जीती है, चार मैच हारी है और दोस्तों उनकी net run rate minus zero point दो सौ अठारह माइनस में है और उनके चार पॉइंट है और दोस्तों उनके भी प्लेऑफ में जाने के चांस पचास प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों इसके बाद छठे नंबर पर Gujarat Titans है। दोस्तों गुजरात ने छह में से तीन मैच जीते हैं, तीन हारे हैं और दोस्तों उनकी net run rate minus zero point छह सौ सैंतीस माइनस में चल रही है और दोस्तों उनके छह पॉइंट है। और दोस्तों गुजरात के प्लेऑफ में जाने के चांस साठ प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों पांचवें नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम है। दोस्तों लखनऊ ने छह में से तीन मैच जीते हैं, तीन मैच हारे हैं और दोस्तों उनकी net run rate plus zero point zero अड़तीस की प्लस में चल रही है और दोस्तों उनके छह पॉइंट है और दोस्तों उनके प्लेऑफ में जाने के चांस अभी भी पैंसठ प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों चौथे नंबर पर हैदराबाद है। दोस्तों हैदराबाद ने पांच में से तीन मुकाबले जीते हैं और दो में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है और दोस्तों उनकी net run rate plus zero point तीन सौ चौंतीस प्लस में चल रही है और दोस्तों उनके छह पॉइंट है। और दोस्तों हैदराबाद के प्लेऑफ में जाने के चांस पूरे के पूरे पिचहत्तर प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों तीसरे नंबर पर चेन्नई की टीम है। दोस्तों चेन्नई की टीम ने इस आईपीएल में अपनी चौथी जीत दर्ज कर ली है, जहां उन्होंने छह मुकाबले खेले हैं और उन्हें दो में हार का सामना करना पड़ा है और दोस्तों उनकी net run rate plus zero point सात सौ छब्बीस प्लस में चल रही है और उनके आठ पॉइंट है। और दोस्तों चेन्नई के प्लेऑफ में जाने के चांस पूरे के पूरे पिचासी प्रतिशत के हैं। तो दोस्तों इसके बाद दूसरे नंबर पर केकेआर की टीम है। दोस्तों केकेआर ने आज के दिन ही लखनऊ को हराया था और दोस्तों इस वजह से उनके इस आईपीएल में चार जीत हो चुकी है और उन्होंने केवल पांच ही मैच खेले हैं और एक मैच में उन्हें हार मिली है, जहां उनकी net run rate plus one point छह सौ अट्ठासी प्लस में चल रही है और दोस्तों उनके आठ पॉइंट है और इस आईपीएल में उनकी नेट रन रेट सबसे बेहतर है और दोस्तों उनके प्लेऑफ में जाने के चांस पूरे के पूरे पंचानवे प्रतिशत के हैं। जहां दोस्तों इस आईपीएल में सबसे अच्छा प्रदर्शन राजस्थान की टीम ने किया है, क्योंकि उन्होंने छह में से पांच मैच जीते हैं और उन्हें केवल एक में हार का सामना करना पड़ा है और उनकी net run rate plus zero point सात सौ सड़सठ प्लस में चल रही है और दोस्तों उनके सबसे ज्यादा दस पॉइंट हो चुके हैं और दोस्तों उनके प्लेऑफ में जाने के चांस पूरे के पूरे निन्यानवे प्रतिशत के हैं। ऐसे में दोस्तों इस आईपीएल में आपकी फेवरेट टीम कौन सी है और दोस्तों आपको क्या लगता है इस बार आईपीएल की चार टीमें कौन सी होंगी जो प्लेऑफ में जाएंगी? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।